अल्शम्स, अल्मुारिफ, अल्कुब्रा नाम्यक, बौरानिक और अन्मोल किताब जो छटी सदी हिजरी में अर्बी बाशा में लिखी गई थी रूहानी अमलियात और डार्क वर्ल्ड पर लिखी ये किताब इतनी खतरनाक है कि काला जादू की दुनिया में ये अपने कलग हैसित रखती है इस किताब में ऐसी बाते लिखी गई है कि आज भी सौधी अरब के साथ साथ दुनिया के बहुत से मुस्लिम देशों में इस किताब पर पाबंदिया लगा दी गई है आम तोर पर इस किताब के बारे में जानकारी रखने वाले लोग यही जानते है कि इस किताब को छटी सदी हिज्री के कालिम या विद्वान जो की रोहानी अमलियात या काला जादू के बारे में बहुत कुछ जानते थे उन्होंने ही इसे लिखा था इसमें रोहानी अमलियात, जिन्नात को काबू करने, काला जादू और बहुत से बयानक तरीके मौजूद है इसी किताब के बारे में कहा जाता है कि इसके लिखे जाने के 100 साल बाद के अरसे तक ये किताब किसी के काम की नहीं थी क्योंकि जो भी इसको पढ़ने की कोशिश करता, वो या तो पागल हो जाता, या फिर जिन्नात उस पर हावी हो जाते थे 100 सालों तक ये किताब अपनी इसी बात की वज़स से काला जादू की दुनिया में जानी जाती रही लेकिन फिर कुछ सदियो बाद एक जनबी शक्स की तरफ से इस किताब की बहुत सी बातों को सुतारते हुए इस किताब से बहुत से नुस्के बनाई गई थे क्योंकि किताब लिखने वाले शक्स की तरफ से इसमें ऐसे ऐसे तरीके और मंत्र लिखे गई थे जिनको इस्तेमाल करते हुए कोई भी साधारण आदमी ताकतवर से ताकतवर जिननातों को अपने काबू में कर सकता था इसी वज़र से जिननात इस किताब की हिफाज़त किया करते थे ताकि कोई इंसान इसे पढ़ना पाए लेकिन एक दफ़ाए कजनभी शक्स ने चोरी छुपे इस किताब में सेहसे जादो इन उसकों को निकाल लिया था जिन उसकों को जिननात इंसानों तक कभी नहीं पहुचने दिना चाहते थे लेकिन अब भी इस किताब में मौजूद काला जादू और जिननात को काबू करने के बहुत से तरीकों के लिए कोई भी शक्स इस किताब को पूरी तरह समझ कर नहीं पढ़ पाता यहां तक कि पढ़ने की कोशिश करने वाले लोग पागलपन, मिर्गी, गुसा, सहर या बहुत सी बीमारियों में पढ़कर मर जाते हैं बहुत से मुस्लिम उल्मा इस किताब और इसके लेखक के विरुद में ही बाते कर चुके हैं जबकि बहुत से स्कॉलर्स के एसाब से इस किताब के लेखक को यहूदी और इस किताब को इसलाम के नाम पर एक कुफरिया तबा कर अर दिया गया है शायद यही वजह है कि सौधी अरब के समयत कई मुस्लिम देशों में इस किताब पर पाबंदी लगी हुई है इसलाम की छटी सदी हिजरी के आखिर में ये किताब मुहम्मद बिन अली बिन सायत की हिफाज़त में थी ये शक्स एक मालदार व्यापारी था और बहुत सी दौलत पाने के चक्कर में इसने ये किताब बहुत बड़ी रकम खर्च करके हासिल की थी हो सकता है कि उस वक्त इस किताब का सिर्फ वही एक आखरी हिस्सा बाकी बचा था जो मुहम्मद बिन अली के पास मौझूद था लेकिन बाद में इस किताब की बहुत सी बातों को बदल बदल कर इसकी बहुत सी कौपिस बनवाई गई उस शक्स का बयान है कि जब भी वो इस किताब को खोल कर पढ़ने की कोशिश करता तो उसी वक्त उसके सामने काले रंग का कोई हैवान आकर खड़ा हो जाता जिस हैवान के जिसम की सियाही और चहरे की नहुसत देखकर वो बेऊश हो जाता कई दफ़ा कोशिश करने के बाद आखिरकार ये किताब उसने काली में दिन के हवाले कर दी थी इस एक किताब से जुड़ी कुछ और जानकारी भी सामने आती है वो ये कि इस किताब की हिफाद़ शैतान जिन्नत किया करते है क्योंकि किताब में मौझूद कुछ जादूी तरीकों के इस्तेमाल से शैतान जिन्नतों को इनसानों के कंट्रोल में आने का खतरा था ये किताब खुद काला जादू के तरीकों का एक पंडार थी इसलिए शेहतान जिन्नात इस किताब को खतम भी नहीं कर पा रहे थे उस वक्त ऐसे बहुत से हाथसों के बाद ये किताब दुनिया की नजरों से गायब हो गई बाद में सातवी सदी हिजरी में जब ये किताब एक बार फिर मंजर आम पर सामने आई तो इसमें मौझूद कुछ मंतरों और बातों को मुटा दिया गया था इस किताब में मौझूद मंतर और काला जादू के तरीकों में से अब भी कुछ मंतर ऐसे है जिन्हें पढ़ने वाला अगर कोई आम इनसान हो जो काला जादू और तंत्र विद्या के बारे में अगर जरा सी भी जानकर इना रखता हो तो वो फोरण किसी अजीबों करीब परेशानी या अफ़त का शिकार हो जाता है लेकिन हैरतंगी इस तोर पर अब तक इस बात का पता नहीं चल सका कि इस किताब के वो कौन से ऐसे हिस्से बहुत बुरे और खतरनाक है जिने पढ़ने से इनसान किसी अचाना का ये मुसीबत का शिकार हो जाता है कहा जाता है कि एक शक्स ऐसा भी था जो किसी हद तक इस किताब को पढ़ने में काम्याब हो गया था अब क्यूंकि ये बहुत जमानों पुरानी बात है इसलिए किसी को भी उस किताब को पढ़ने वाले उस शक्स का नाम या पता मालूम ही नहीं लेकिन लोग उसे अलसाई के नाम से जानते थे अलसाई नाम के इस आदमी का तालुक यमन के पौराने के लाके अदन से हुआ करता था और वो यहां दसवी सभी हिजरी के बाद वाके हुआ था इतिहास के सबसे अलसाई नाम का ये शक्स शुरुआत में जब इस किताब को बहुत मुश्किल से आसल कर लेता है और जब किताब के उस्सों को पढ़कर अमल करने की कोशिश करता है जो हिससे काफी पेचीदा और बयानक थे दोस्वक जिन्नातों ने शक्स को रोकने की कोशिशे भी की थी अलसाई पहले से रोहानी अमलियात और काला जादू के बारे में बहुत जानते थे इसलिए वो इस बात से अच्छी तरह से आगा थे कि जिन्नातों की तरफ से इस किताब को उसे पढ़ने से रोकने के लिए किस किसम के अत्कंडे किये जा सकते है ऐसी बात को मद्यनजर रखते हुए अलसाई ने शुरुआ थी में कुछ ऐसे तरीके या मंत्र पढ़ लिये थे जिनकी वज़े से अब जिन्नात अलसाई को किताब पढ़ने से नहीं रोक पा रहे थे ऐसी वज़े से वो कुछ ताकत वर जिन्नातों को काबू करने के आखरी चैप्टर तक पहुँच चुका था लेकिन कहा जाता है कि आखरी वकत में जिन्नातने अलसाई को मात दे दी जिसके बाद ये अपनी याददास्ट खो चुका और पागलों की तरह रहने लगा फिर कुछ सालों बाद जब इसे होश आया तो अलसाई ने जो बाते बताई उससे मालूम पढ़ा कि जिन्नातों ने उसके साथ क्या किया ये बात आज तक कोई नहीं जान पाया कि अलसाई पर होने वाले जिन्नाती असर का तोड़ क्या था और ये किस ने किया था हैरत की बात ये है कि अलसाई अपने हावाश में आने के बाद खुद ये बात याद नहीं कर पा रहे थे कि उन्होंने किताब में आखिर क्या पढ़ा था यहां तक कि ये हादसा होने से पहले अलसाई जो तंत्रमंत्र या काला जादू जानते थे वो सब भी वो बोल चुके थे हैरत अंगेस तोर पर उन्हें पूतकाल में अपनी जिन्दगी के सिर्फ वही हालात याद थे जब उनको जिन्नातों ने अपना निशाना बनाया था जिसके बाद वो पागलों की तरह इतरोतर पटकने लगे थे इसे लिए तो लोग उनको अलसाई गह कर पुकारने लगे थे दोस्तो आज भी अल्शम्स अल्मौरिफ अल्कुब्रा के नाम से काला जादो की बहुत सी किताबे मौजूद है जिसका और तो तरजमा भी हासल किया जा सकता है मगर ये वो असल किताब नहीं है जो अहमद बिन अली अल्बूनी ने लिखी थी बलकि किताब के इसी नाम को इस्तिमाल करते हुए बहुत से तांत्रिक अपनी किताबों का नाम भी अल्शम्स अल्मौरिफ अल्कुब्रा रख देते है और इसके लेखक के नाम पर वो खुद का नाम नहीं लिखते बलकि एहमद बिन अलियल बुनी का नाम लिख देते है दोस्तो आपको क्या लगता है क्या वाकई में कोई आसी किताब मौजूद थी भी जिन से जिननातों पर काबू किया जा सके खेर वीडियो के बारे में खुश भी राय हो वो कमेंट करके मुझे जरू बताए असलाम आलेकुम